NHPC की। आज के दिन की बात करें तो स्टॉक फिलहाल हमको 1% तक की गिरावट के साथ ट्रेड करता नज़र आ रहा है। जब स्टॉक ने 102 के लेवल को ब्रेकडाउन किया था, आपको याद होगा हमने डिस्कस किया था कि स्टॉक यहाँ से गिरावट दिखा सकता है, 9800 का लेवल का ब्रेकडाउन भी करता नज़र आ सकता है, जो कि इसका मेजर सपोर्ट है। लेकिन 98 के लेवल से एक जंप आया था, स्टॉक ने 100 के लेवल को ब्रेकआउट किया और इसके ऊपर क्लोजिंग दे गया था। लेकिन इम्पोर्टेंट था जहां पहले सपोर्ट ले रहा था 102 का लेवल, इसको ब्रेकआउट करना। लेकिन आज के दिन में हमको स्टॉक ने ब्रेकडाउन नहीं किया, ब्रेकआउट करता नज़र नहीं आया, रिजेक्शन लेकर गिरावट देखने के लिए मिल रही है। तो अब यहाँ से फ्रेश बाइंग के लिए हमको थोड़ा सा सावधान रहना होगा, इंतज़ार करना होगा, क्योंकि इतनी बड़ी बाइंग के बाद इम्पोर्टेंट था 102 के लेवल का ब्रेकआउट और इसके ऊपर सस्टेन होना, हमने डिस्कस भी किया था। लेकिन स्टॉक ने रिजेक्शन ले रहा है और 100 के सपोर्ट पे इस वक्त काम करता नज़र आ रहा है। अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन कर जाता है तो 98 इसका इमीडिएट और तगड़ा सपोर्ट रहेगा। इम्पोर्टेंट रहेगा NHPC के लिए 98 के लेवल पर सस्टेन होना, लेकिन गिरावट के साथ अगर ब्रेकडाउन कर जाता है और अब ब्रेकआउट के चांस बनते नज़र आ रहे हैं, क्योंकि गिरावट आई थी स्टॉक में, सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन किया था, जंप आया था, तो ब्रेकआउट होना इंपॉर्टेंट था। एटलीस्ट 102 के लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर सस्टेन होना चाहिए था NHPC को, लेकिन सस्टेन नहीं हुआ, रिजेक्शन के साथ गिरावट दिखा रहा है। तो 98 का ब्रेकडाउन कर जाता है तो फिर 94 नेक्स्ट सपोर्ट लेवल और फिर 90 तक का फॉल दिखा सकता है स्टॉक। ऐसा हमने इस बात को इससे पहले भी वीडियोस में डिस्कस किया हुआ है कि स्टॉक गिरावट दिखा सकता है, लेकिन लास्ट ट्रेडिंग डे में जंप देखने के लिए मिला था, 100 के ऊपर क्लोजिंग देखने के लिए मिली थी। इसीलिए हमने कहा था खेल पलट सकता है, एटलीस्ट 102 का लेवल ब्रेकआउट होना इंपॉर्टेंट था, नहीं किया, गिरावट आ रही है तो सावधान रहना है। लेकिन स्टॉक अगर आगे 98 के पास से बाउंस बैक करता है तो एटलीस्ट 102 के ऊपर स्टॉक को सस्टेन होना इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा 104 का लेवल, जो इसका मेजर रेजिस्टेंस है, जहां से मल्टीपल्स टाइम स्टॉक ने रिजेक्शन दिखाया हुआ है। जब तक NHPC 104 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं करता तब तक इसमें हमको बड़ा मोमेंटम देखने के लिए नहीं मिल सकता। 104 के ब्रेकआउट के बाद इसमें हमको बड़ा जंप, बड़ी बाइंग और लगातार तेज़ी भी देखने के लिए मिल सकती है। इसके बाद 110 नेक्स्ट टारगेट बनेगा। इस जंप के साथ 114 से लेके 120 तक का जंप NHPC हमको दिखा सकता है। यहाँ तक के टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।